समरूप आकृति, वे ज्यामितीय आकृतियाँ जो एक ही आकृति की होती हैं, समरूप आकृति कही जाती हैं। सभी संगत आकृतियाँ समरूप होती हैं, लेकिन सभी समरूप आकृतियों का संगत होना आवश्यक नहीं है। क्रमशः 4 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर भुजा वाले दो समबाहु त्रिकोणों पर विचार कीजिए। वे एक ही आकार परंतु विभिन्न माप के हैं, इसलिए वे समरूप हैं। दो समरूप वर्गों ABCD और PQRS पर विचार कीजिए। कोण A बराबर कोण B बराबर 90 डिग्री, कोण B बराबर कोण Q बराबर 90 डिग्री, कोण C बराबर कोण R बराबर 90 डिग्री, कोण D बराबर कोण S बराबर 90 डिग्री। दो समरूप वर्गों ABCD और PQRS पर विचार कीजिए। AB बटा PQ बराबर BC बटा QR बराबर CD बटा RS बराबर AD बटा PS बराबर चार बटा छः बराबर दो बटा तीन। समरूप आकृतियों में तत्स्थानी कोण बराबर है, तत्स्थानी कोण बराबर है और तत्स्थानी भुजाओं का अनुपात समानुपात में या बराबर है। विशेष रूप से भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप हैं यदि उनके तत्स्थानी कोण बराबर है और उनकी तत्स्थानी भुजाएँ समान अनुपात में हैं। नीचे दिए गए आयत ABCD और समानांतर चतुर्भुज PQRS पर विचार कीजिए। इन चित्रों में तत्स्थानी भुजाएँ समान अनुपात में हैं, अर्थात AB बटा PQ बराबर BC बटा QR बराबर CD बटा RS बराबर AD बटा PS बराबर दो बटा तीन। लेकिन तत्स्थानी कोण बराबर नहीं है, अर्थात कोण A बराबर नहीं है कोण P, अर्थात कोण A बराबर 90 डिग्री, कोण P बराबर 120 डिग्री। इसी प्रकार कोण B बराबर नहीं है कोण Q के, कोण C बराबर नहीं है कोण R के और कोण D बराबर नहीं है कोण S के। उदाहरण, वर्ग ABCD और आयत PQRS पर विचार कीजिए। हल, दिए गए चित्र में तत्स्थानी कोण बराबर है, अर्थात कोण A बराबर कोण P बराबर 90 डिग्री, कोण B बराबर कोण Q बराबर 90 डिग्री, कोण C बराबर कोण R बराबर 90 डिग्री, कोण D बराबर कोण S बराबर 90 डिग्री, परंतु उनकी तत्स्थानी भुजाएं समानुपात में नहीं हैं, जैसा कि AB बटा PQ बराबर दो दशमलव पाँच बटा चार दशमलव पाँच, BC बटा QR बराबर दो दशमलव पाँच बटा दो दशमलव पाँच बराबर एक, CD बटा RS बराबर दो दशमलव पाँच बटा चार दशमलव पाँच, AD बटा PS बराबर दो दशमलव पाँच बटा दो दशमलव पाँच बराबर एक। इस प्रकार वर्ग ABCD आयत PQRS के समरूप नहीं है, इसलिए तीन से अधिक भुजाओं वाले दो बहुभुजों में समरूप होने के लिए दोनों शर्तें आवश्यक हैं।